देश में कोविड 19 संक्रमण के बाद कोरोना के कई वेरिएंट देखने को मिले हैं। हाल ही में एक कैपा नया वेरिएंट भी देखने को मिला है। इस समय हमारे साथ डॉक्टर लोकेंद्र शर्मा मौजूद हैं, उनसे जानते हैं इस बारे में। सर, एक डेल्टा प्लस के बाद एक कैपा और नया वेरिएंट आया है, क्या कुछ है ये?
जो कैपा वेरिएंट आया वो हाल ही में के जी एम ई लखनऊ में रिपोर्टेड हुए हैं। उसमें कुछ 109 केसेस में स्टडी की थी, उसमें कुछ केसेस का पता चला है। जो भी वेरिएंट आ रहे हैं, कैपा है चाहे लैम्डा है या डेल्टा प्लस आए, ये सब वेरिएंट आए, सभी वेरिएंट्स में ज़्यादातर पॉसिबिलिटी होती है कि उनसे ट्रांसमिशबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, थोड़ा ट्रांसमिशन ज़्यादा होता है, कुछ मॉर्बिडिटी या मॉर्टेलिटी भी इनमें कुछ इंक्रीज़ होती है नए वेरिएंट्स में। और नए वेरिएंट्स में जो मेन प्रॉब्लम होती है, अमीनो एसिड्स की जो माइनर लिटिल म्यूटेशन हो जाता है जीनोमिक सीक्वेंसिंग में, उसकी वजह से ये नए वेरिएंट्स डेवलप हो जाते हैं। उन्हीं वेरिएंट्स की वजह से ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में हो सकता है इन्फेक्शन ज़्यादा फैले, ट्रांसमिशन ज़्यादा हो, लेकिन सभी जगह फॉर्मूला वही लागू होता है कि आपको जो है कोविड बिहेवियर का फॉलो करना है, क्राउड एरिया से बचना है, इंडोर एरिया में क्राउड एरिया से बचना है। ये सारी चीज़ें अगर रहेंगी तो वेरिएंट चाहे कोई भी आए, कितना ही ट्रांसमिशन हो उससे, कितनी मॉर्बिडिटी इनकी जो मॉर्टेलिटी इंक्रीज़ हो, वो सभी वेरिएंट्स में पॉसिबिलिटी कोविड बिहेवियर ही प्रिवेंशन और बचाव है। इसलिए ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, सभी वेरिएंट्स आते रहेंगे, नए नए वेरिएंट्स आते रहेंगे, लेकिन कोविड बिहेवियर ही आपको बचाने में बहुत सहायक होगा, बहुत पारदर्शी तरीके से आपको सेफली बचाएगा।
सर, सेकेंड लहर में डेल्टा जो वेरिएंट था वो देखने को मिला था और काफ़ी मॉर्टेलिटी उससे हुई थी। क्या ये मान सकते हैं अगर ये म्यूटेंट होता है तो इस तरह के हालात वापस बन सकते हैं?
नहीं, ऐसी संभावना बहुत कम है कि जैसे नए नए वेरिएंट नए नए वेरिएंट्स आ रहे हैं, तो नए नए वेरिएंट्स अगर आ रहे हैं तो अगर वैक्सीन वैक्सीनेशन का प्रोग्राम अगर चलता है तो वैक्सीन जो है, सभी वैक्सीन्स हैं, उनकी ज़्यादातर संभावना ये है कि वो सभी नए नए वेरिएंट्स में इफ़ेक्टिव होंगे। वेरिएंट्स की जो इफ़ेक्टिविटी हो सकता है थोड़ा सा किसी में नाइन्टी हो, किसी में एटी हो, थोड़ा बहुत कम हो सकती हैं। बाकी वैक्सीन से सभी वेरिएंट्स में वैक्सीन इफ़ेक्टिव हैं, चाहे वैक्स जो कितने ही अमीनो एसिड्स में चेंजेज हों, कितने ही स्पाइक प्रोटीन चेंजेज हों नए नए वेरिएंट्स में, लेकिन प्रोबेबिलिटी ये है कि वैक्सीनेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। और वैक्सीनेशन प्रोग्राम अगर चलता रहता है, लोग वैक्सीन लगाते हैं और कोविड बिहेवियर का फॉलो करते हैं, तो मॉर्टेलिटी बहुत कम है वैक्सीनेशन होने से, और ट्रांसमिशनेबिलिटी कम होगी और स्ट्रेस लेवल जो है लोगों में वो बहुत कम हो जाता है अगर वैक्सीनेशन प्रोग्राम प्रॉपरली सभी लोगों अब इसको अडॉप्ट कर लेते हैं।
तब।
को क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि हाल ही में जैसे ही अनलॉक हुआ है एक बार फिर से लोग बाहर निकलने लगे हैं और देखने को मिल रहा है कि फिर से भीड़ एकत्रित होने लगी है, तो क्या इससे एक बार फिर से जो तीसरे लहर की बात की जा रही है, क्या वो इसी से संभव है?
तीसरी लहर ये डिपेंड करती है कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर किस तरह का लोगों। एक्चुअल में क्या है, जो थर्ड लहर आए चाहे फोर्थ आए चाहे फिफ्थ आए, सभी लहरें डिपेंड करेगी कि लोगों का जो बिहेवियर कैसा है, जो मल्टीफैक्टोरियस जो चीज़ें हैं कि वैक्सीनेशन कितना हुआ, लोगों ने वैक्सीन को कितना अडॉप्ट किया और कोविड बिहेवियर कैसे फॉलो किया, लोगों ने क्राउड भीड़ वाले एरिया से कितने लोग अपने आप को सेव कर रहे हैं, मास्क और इंडोर एरिया में मास्क का उपयोग कितना कर रहे हैं, कितने लोगों ने वैक्सीन की दोनों डोज ले लगे हुए हैं, ये सारे फैक्टर्स डिपेंड करेंगे कि आने वाली लहर में कितना उसका पीक होगा, कितना वो स्प्रेड करेगी, कितनी लहर से मॉर्टेलिटी मॉर्बिडिटी होगी, ये सब चीज़ें कोविड बिहेवियर और मल्टी फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा।
तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर लोकेंद्र शर्मा, जिनका कहना है कि जो वायरस होता है अक्सर उसमें म्यूटेट होता रहता है, लेकिन अगर लोग समय पर वैक्सीन लगाए और जो कोविड संक्रमण की रोकथाम के लिए सरकार की ओर से जो गाइडलाइन जारी की गई है अगर उसका पालना करे तो कहीं ना कहीं इस जो तीसरी लहर है उससे बचा जा सकता है। जयपुर से ETV Bharat के लिए आदित्य आत्रे।